हर दोई में वकील, कनिष्ट, महरोत्रा के मड़ा मामले में तीजी से आक्शन लिया जा रहा है। इसे बीच मामले में पुलिस ने समाजवादी पार्टी के पूर्वजिला ध्यक्ष, विरेंद रियादव और फबीरे समेथ पांच लोगों को गिरफतार किया है। एक आरोपी को गुरुवार रात मुटभेर के दौरान दाहीने पैर में गोली मारकर पुलिस ने पकड़ा, जबकि बाकियों को उनके घरों से गिरफतार किया गया। यहत्या प्रॉपर्टी के विवाद में सुपारी देकर शूटर्स के जरीए करवाई गए और दो शूटर अभी भी फरार है। इस प्रॉपर्टी से जो भी टेनेंट है उन सब को खाली करवाना। तो उसमें लल्लावी वांचित है, राजवीर वांचित है और रामु वांचित है। इन तीनों को पकड़ने के लिए अपड़ोई पुलिस के मल्टिपल टीम्स जगह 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 पर रेड कर रही हैं। वही समाजवादी पार्टी के नेता का नाम सामरे आने के बाद ये मामला जो है सियासी गल्यारों में भी खूब उच रहा है। अधिवक्ता की हत्या सरयाम इसके द्वारा करवाई गई है। और इस प्रकार के अपराधियों को आप कहते हैं साब गोली मार रहे हैं। क्या माला पहनाएंगे क्या। वही मुख्यमंत्री योगी ने समाजवादी पाची के हर दोई से पूर वसिला ध्यक्ष विनेदर प्रताप सिंग वीरे आदव का नाम लेते वे। उसकी आपराधिक हिस्ट्री खोली एक करके उस पर दर्ज 28 मुकदमों को सदन में गिनवा दिया। वही दूसरी तरफ इस मामले को भुनाने की कोशिश में कॉंग्रूस भी जुटी है। आज कॉंग्रूस की प्रदेश अध्यक्ष अजयराय पीडित परिवार से मिलने के लिए पहुचे। दरसल हर्दोई में बीती 30 जुलाई को वकील कनिश मलहोतरा की हत्या कर दी गई। जिसके बाद हर्दोई के स्पी नीदज कुमार जादौन ने मामले की जाज के लिए पुलिस की साथ टीमें तयार की।